नमस्कार स्वागत है आप सभी का The Economist में तो कैसे हैं आप सब आशा करता हूं कि आप सब बढ़िया है तो चलिए एक कोट के साथ शुरुवात करते हैं बढ़े सपने लोग कभी हिम्मत नहीं हार नहीं है डू यूर बैस्ट अपनी जो बैस्ट ना जितना आप कर सकते हो वो करके दिखाओ और हमेशा द्यालू रहो और यहां पर अपने जो फैमिली उसके साथ प्रेम करो और एक अच्छी एक्जैंपल सेट करो करने का मतलब की जिससे की आने वाली पीडी आपसे सीखें ओके मतलब की जैसे आगे भी कुछ बच्चे आएंगे जो की स्टूड़न के रूप में आपके सामने आएंगे तो उनके सामने एक आईडल बना है आपने तो एक एक्जैंपल सेट करनी है कि बच्चों को पता करना है उनमें विश्वास रखना है और आपको भी समझाएगा कि मतलब सभी आपसे प्रेम करते हैं और कि मतलब ऐसा सेनेरियो बना के चला है तो हमेशा ना जब सपना ही बड़ा नहीं होगा तो बहुत नीचे तक रहेंगे जतना बड़ा सपना लेगे ना तो उसका थोड नीचे रहोगे तो यह आपकी सोच की उपर है सोच हमेंशा बड़ी रखो शोटी सोच तक मत रहो बड़ी सोच रखो कही ना जो ना काफी कुछ आसिल कर लोगे उसके रिगार्डिक अगर बड़ी सोच लेकर चलते हैं तो चली आगे बढ़ते हैं तो यह है आज का अच्छी खासी रिटेल इन सभी एडिटोर्यल में दी गई हैं यहां पर कुल मिलाकर यह चार पांच एडिटोर्यल एक दो तीन चार पांच एडिटोर्यल तो इन पांच एडिटोर्यल में से यहां पर चार एडिटोर्यल को डिसकस करेंगे तो उस सभी एडिटोर्यल में इन सीरम इस्टिक्टूट ऑफ इंडिया के जो सीई हो है अधार पुनावारा तो यह कोवी शीर्ड नाम की वैक्सिन बना रहे हैं जो की आम सरकारी हॉस्पिल्स में जो लगाई जा रही है वैक्सिन तो अभी यह कह रहे हैं कि आने वाले दो तीन महिनों तक जो है ना थोड़ी जो है देखने को मिल सकती है क्रोना वाइस वैक्सिन की जो की इनकी कंपनी बना रही है सीरम इस्टिटूट ऑफ इंडिया तो यहां पर अभी बेसिकली इस फ्रंट पेस्ट न्यूस के ओपर हम डिसकेशन अभी करने जा रहे तो यह फर्स्ट आरिकल में भी यहां पर बीज एक्क होकर आही है नहीं सरकारें पार्टी कांपी काती बाती कि इसा नहीं कि अलग अल्ग प्तलब सेम चीज आघ़ चलेगी तो यहां पर सत्ता रिस्ट आउसके बारे में तो आखे से मैं चर्चा करूँ के ऊपित अर्या पूरा scenario वही दिया गया है जो हम इन चार articles में discuss करेंगे तो इसलिए मैं इसको discuss नहीं करूँगा तो इन चार articles को हम अभी discuss करने जा रहे हैं अच्छे से तो पूरा का पूरा जिस्ट आपको पूरी knowledge जो ना इस पूरे page के बारे में आपको हो जाएगा तो चलिए आगे बढ़ते हैं तो लेक्चे शुरूर करने से पहले एक like जरूर कर दें, share करें इसे ज़्यादा से ज़्यादा तो इसके बाद अगर आपको PDF चाहिए तो टेलिग्राम चैनल का link given है description box में यहाँ पर भी लिखा है तो यहाँ से भी आप टाइप करके जो है इस चैनल तक पहुंच सकते हो तो वहाँ पर daily basis पर PDF जो है वो available होते हैं तो चलिए आगे बढ़ते हैं तो चलिए detail में डिसक्स करते हैं tutorial number one को तो यहाँ पर बात करें gains for BJP at the national level thanks to closing office would be alternative यहाँ पर क्या बात करें basically starting में बात करें कि अभी केरला की बात कर ले असाम की बात कर ले और वेस्ट मेंगॉल की भी बात कर ले ना तो वहाँ पर भी मतलब की सफलता नहीं पाई जा सकी है तो यहाँ पर किसकी बात करें यहाँ पर Congress Party की बात कर रहे हैं तो यह सब जगह हरी है कि कैरला में भी हरी है असाम में भी हरी है और West Bengal में भी यह साइड लाइन कर दीगी तो यहाँ पर Left Party इसके साथ गटपंदन करके Congress Party ने election लड़ा था और मतलब की Zero पर पहुंच गया Left तो मतलब Congress Party भी जो है वो भी Zero हो जाए तो यहाँ पर जो अभी की leadership ने Congress Party की तो उसी के ओपर यह question mark उठ रहा है तो मतलब totally वह बदनाम हो चुकी है तो पहले भी यही रीजन्स यहाँ पर उनकी leadership के उपर ही लगाये जाते तक कि अच्छी leadership नहीं जिसके वज़े से यह लगातार हार रहे हैं और अभी इन सभी राज्यों भी जहां-जहां elections होए है तो वहाँ पर भी यही situation देखने को मिली है तो अभी जहां पर elections होए है तो अभी यह चार राज्यों और एक यूटी है कैरला है असाम है तामिल नादू है वेस्ट बेंगॉल है और पुड़ुचुरी पुड़ुचुरी जो है वह यूडिन टेरिट्री है लेकिन विद असेंबली हाउस तो यहां पर भारत में सिर्फ दो ही यूटी सैसी है जिनके पास असेंबली सीड्स है एक है प बिजेपी बी काफी राज्यों में हारी तो वेस्ट बेंगॉल पर भी अच्छी फाइड देते होते फिर भी हार गी है लेकिन फिर भी मजबूती मिली है बीजेपी को यहां पर आफ्टर वही बात करें कि जो नौन बीजेपी विक्टर्स है तो जादा तर वही इन लेक्श कि जैसे अगर मैं बीजेपी की बात करूं बीएश्पी की बात करूं कॉंग्रेस की बात करूं पर जो की ममता बिंद्र जी की पार्टी है और यहां पर राष्ट्रिय बाटी है भारत की तो मतलब कि जाना तर राष्ट्रिय बाटी हैं कोई जिम्यदारी बनती है वही आ आगे आती है केंद्र में सरकार बनानी यहां पर अभी बीजेपी को कोई यहां पर थ्रेट नहीं है कि सभी के सभी की रिजिनल पार्टी जादा और इसकले वह बात करें कि अगर पिछले प तो उनको एक साइड कर दिया तो अभी जो प्रिंसिपल ऑपोजिशन पार्टी है टीम सी के खिलाफ तो वह बीजेपी खुद है वोगे तो इनकी भी जो ना एटी के आसपा सीट्स आई है तो तो दो सो पांच से जादा सीट्स होगी तो अभी क्लारिटी ना एक दिन के बाद तो अभी आज शाम तक अच्छे से होगी कि मतलब किसकी कितनी सीट्स आई तो अभी वही बात कर रहे हैं तो अभी उनों जो यहां पर प्लिटिकल एजेंडा अलग से बीजेपी ने अपना सेट कर दिया है वेस्ट में इसके लावाब बात करें केरला की विए अगर बात कर करें हैं इन दोजारएक्स के पहले की और के पहले यहां पर दोजारीटीस के लेक्षिन के पहले यहे पिछली बार कभ होता दोजा सोला में लेक्सन होए तो दोजारएक्षिन आई भी थी ना उस समय की बात कर रहे हैं कि जब बीजेपी अपना माहौल बना रही सी दिरी दिरे कैरला में तो उसने भी यहाँ पर समाजिक कि उनकों की जिसन में बदराब हो लाया है तो यहाँ पर फोर्स किया चीहांपर मतलब drive of कैरला में काफी बड़ा यहां पर शराइन है लौड आयपपा का यहां पर मंदिर है जहां पर की जो मतलब की इस तरीके से बात में उनको लगा पार्टी को कि हमने गलत यहां पर कहीं स्टैंट तो नहीं ले लिया यहां पर बीजेटी पॉलिक्स तो नहीं खेल जाएगी तो यहां पर यह जो आँकरी जी जो बाते होती ना तो मतलब यह धार्मिक भावनाओं के साथ जुड़ी होती है अगर थोड़ी बहुत भी किसी तरीके से शेडशार की जाए ना तो उसका पॉलिटिकल पार्टी इसको नुकसान हो जाता है तो अभी दार्ना यह कह रही है कि मत पर उसकी एंट्रीड नहीं है वो जा सकती है सब्रीमला शराइन में और इसके लावा यहाँ पर वीजेपी ने अपने कंडिटेर्स को भी अपनी उस Constitution में प्रोटसाहित किया मतलब कि सीदी सीदी यहाँ पर यह बात कहते कि हमें मुस्लमानों की वोट्स नहीं चाहिए हमें यहाँ पर सिर्फ हिंदू वोट्स चाहिए जब भी हम बीज़ेपी की बात करें तो यह जब भी जहां पर भी एक्षन लड़ते हैं यह सेम ही यहाँ पर इनका यहाँ पर न सेनर्यू देखने की मिलता चाहे उतरपरदेश में हो उतरपरदेश में भी योग्य दित्यनाथ काफी बार यह स्टेटमें देते पाए गए हैं कि हमें मुस्लिम इसके वोट नहीं चाहिए हमें हिंदू के ही वोट चाहिए हमने उन्हीं के दम पर सरकार बनानी है तो सेम मतला एजेंडा यहीं पर भी चलाया गया लेकिन इस बार फेल हो गया लेकिन अगर बात करें ना पुड़ुचिरी की अब यह एक महिने पहले की बात है पुड़ुचिरी में कॉंग्रेस की सरकार चल रही थी लेकिन वो सरकार गिरादी गई सब्सक्राइब लेकिन गवर्नर थी उनको भी हटा दिया गया और जो तमिलाडू की गवर्नर थी उनको यहाँ पर एडिशनल चार्ज दे गया पुड़ुचिरी का और मतलब की सरकार गिरादगी इसको भी शामिल करने के हैं तो इलेक्शन यहाँ पर भी हुए तो अभी ब पर नजर करके सरकार बन बहुत बड़े प्रशा आ चुके हैं जो है पॉइस काफी बढ़ चुका है तो अभी जो लीडर्शिप ना उसकी ऊपर यहां पर इनको मन्थन करना होगा दो वारस एक्सपोस हो चुकि इनकी यहां पर अच्छे से काम नहीं कर रही है तो अभी बहुत कम रूम बचा है कि मतलब ऐसी जो डिमार्ट से नहीं जो यहां पर रिफॉर्म चारी कि लिडिर्शिप में डिफॉर्म आए बदलाव आए कोई तो मतलब जो गांधी वाला टैग नहीं है तो चलिए अभी बात करते हैं अडिटोरिल नंबर तू की तो यहां पर बात करें हैं कॉंपलासेंस नौट एन ऑप्शन फॉर री एलेक्टिड तो कहने के यहां पर मतलब है कि दुबारा अगर आप रिएलेक्टिड होना चाह रहे हो तो यहां पर पसंता उन्हें से यह यहां पर कोई आप्शन नहीं है मतलब कि अभी देखो एलेक्शन रिजल्ट आये तो काफी सारी पार्टी इसने जीता है तो अभी उन्हीं के बारे में बात करें कि अगर कोई पार्टी दुबारा से रिएलेक्ट हो जाए तो मतलब वह अलग से फिलिंग आती है कि हम काफी अच्छा कर गए हैं और मतलब confidence बढ़ जाता है और काफी खुशी होती है तो यहां पर वही बात करें कि यह कोई option नहीं मतलब जिसके चलते आप दोबारा से रिएलेक्ट हो जाओगे तो यहां पर अभी बात करें कि जो यहां पर अपने आपको परसंद कर सकते हैं वह करती है तो यहां पर केरला की बात करें तो यहां पर यहां पर यह बात करें कि डिजर्व करती है करती है सरफ यहां पर इस लिए कि उनने यहां पर सरवाइब कर पाई इसमें इतने मतलब काफी बड़ी एक पर गोज की सेफटी हम कहें ना मतलब कि अपनी जो सीड थी वह शोड करना यह दूसरी कि इस सीट के उपर एक्षन लड़ी थी जिसमें यह हार गई तो यह कौन से सीट थी यह नंदी ग्राम वाली सीट थी जिसमें की सुवेंदू अधिकारी वह लड़ रहे थे बीज़ेपी की तरफ से अगर मैं बात करूं ना सुवेंदू अधिकारी की तो वह भी TMC के ही लीडर थे उके तो पिशली बार जब 2016 के लेक्षन हुआ था तो वही वह भी ऑल इंडिया तरफ से ही यहां पर लेक्षन लड़ेते हैं और जीते थे तो मतलब इनका परिवार पिछले काफी सालों से TMC का ही यहां पर साथ देता आ रहे लेकिन अभी 2021 में यहां पर शुरवाती दिनों में ही जो है ना जो सुवेंदु अधिकारी वो बीजेपी का पाला पकड़ते हैं और जो नंदी ग्राम सीट जो कि उनकी पुष्टैनी सीट है ना तो वही से वह लेक्षन उन्होंने लड़ा और यहां पर ममताब एनरजी ने उनको चैलेंज किया था तो कि सुवेंदु अ कैसे होता है अगर की शबत लेगी लेकिन आने वाले शे महिनों के अंदर-अंदर ना किसी यहां पर सीडसे उनको आलेक्ट हो कर असेम्बली में जाना होगा तो यहाँ पर उनके पास शे मेने का समय है हैं, ऑकर तो ऐसे अगर स्पोर्ज करो, कोई भी बंदा मतलब जो एम एले बन गया, जो यहाँ पर स्टेट एसेंबली होती हैं, मले बन गया है न जगर आगे मतलब सरकार उनकी नहीं बनी, तो मतलब वह अगे स्यम नहीं बन सकता, अगर मज़ोर्टी में नहीं आया और दूसरी और अगर उनकी पूरी जो है मज़ोर्टी में आगे लेकिन जो सीएम बाला कैंडिडेट वह आगे जा सकता है ओद शपत ले सकता है लेकिंशे मेनी तक की डूरी को क्वरें यहां पर भी दो तरीके होते एक तो लोग चुनकर बेजेंके रहें दूसरा होता है यह आपर legislative council तो वेस्ट बेंगॉल में legislative council नहीं है तो मतलब सिर्ब यहाँ पर भारत में सात राज्य जहां पर legislative यहां पर भी सीधे यहांपर जो मगरा होते हैं तो फिशलते के था इनस अंकर यहां पर Яसी को में तो यहां यहां पर पंचाहिती राज होता है तो वहां से वोटिंग होती है और यहां पर मेंबर चुनकर जो है आगे बेजी जाते हैं लगलग कैटेकरिस में लेजिस्याटिव काउंसल में तो वहां पर फिर ऐसे जुरूर्ट नहीं बढ़ती है कि मतलब लोगों में जाओ और वहां से है ना तो उसी को रिपीट करके अपनी परफॉर्मेस को तो हम यहां पर दोबारा से आने वाले पांच सालों के बार दोबारा से अपनी जो ना पकड़ बनाए रखेंगे राज्ये में तो वह मुश्किल है तो यहां पर बात करें कि मतलब बदलती रहती है उसमें बदलाव हैं लेकिन कई बार वो हार भी जाती है फिर आगले जो नए र Singapore के बार यहां पर मँशन अस्वान की बात क्वेंट तो यहां पर उसकता है कि इसकी सेंस जो है ना वह गलत हो बरव कि आने वाले समय में आकट, आ चारे रहे हैं क्या बदलाव आपने चारे उस को यहां पर समझने की ज़रूरत और शॉपर यहां पर वह सकता है और संसल passiert हो है आने वह समय में बड़ी मिस्टेक के तोर पर आगे बढ़ सकती जैसे यहां पर पैनारी सिंप्राइट डीद jut करते हैं जिसको हम सीप्य बोलते हों कि कमिर्स पार्टी ऑफ इंडिया तो यहां पर उन्होंने इंप्रेस किया अपनी पॉपॉलेशन को जितने मल्याली यहां पर जो इनकी अबादी है उनको और यह अबादी जो है तीन करोर के आसपास है करला की अगर मल्याली लोगों की ब कि वह पर्मनेंट क्राइसिस में ना हो कि यहां पर हो सकता है कि आने वाले समय में जो ना वोटर सको अगर इंप्रेस करना है तो आप ना कर पाएं तो यहां पर उनको जरूरत है अभी नए आइडिया की कि एकनॉमिल डिवल्मेंट को किस तरीके से लेकर जाना है राजय कि कि किस तरीके से आगे बढ़ाना है तो यहाँ पर ज़रूरी नहीं कि मतलब कि यहां पर सभी तरीके से आप आगे पर स्यूप कर पाओ तो क्राइस मैंटेंट के समय जबातर सरकार यहां पर वालफियर का ही यहां पर शिका चलती है कि लोग जो ना परभावितों और हमारी लेकिन यहां पर आफर बात करें कि नई आइडियाज की जुरूरत है इस पॉलिटिक से भी हमें आगे बढ़ना होगा और आगे यहां पर बात करें बीजेपी के बारे में तो असाम में बीजेपी दोबारा से वापसी कर दिये तो उनको एक तरीके सा फ्री पास मिला है फ्री को है रहा है कि कौन यहां पर लेट कर राएं उनके इया और उन्हीं के सहारी जो ना असाम में पारटि को शोड़ दिया गया मतलब कि पता जुह है क्या साख है किसको बचाना है तो उनको तो यहां पर जिस तरीके से आगे बढ़ना हो सकता है एक experience की कमी हो मतलब की सरफ और सरफ कुछ गिने चुरे बंदों के उपर इना पुरा दारमदार डाल देगा तो यहां पर मैं बात करूं न यह तीन बार मुख्यमंत्री बने हैं असाम के यह लॉंगे सर्विंग सीम है असाम के कॉंग्रिस पार्टी को बिलॉंग करते थे और यह 2001 में बने थे सीम और 2016 तक यह रहे थे तो मतलब की तीन बार लगातार बने थे अच्छी खासी विक्टरी इनकी थी तरुन गोई तो यह इनकी देथ हो गई है 2020 में और इनकी रहते काफी अच्छी खासी लीडर्शिप बन चुकी थी कॉंग्रस पार्टी की असाम में मतलब बीजेपी का इसा नहीं लग रहा थे कि तो बाद कभी वापिस ही करेगी कभी सरकार भी बनाएगी लेकिन अभी लगतार वही आएगी तो सरब्नांदा सोनोगा जो है ना वही जो है बतार मुक्ष मंत्री सेवा ने बाएंगे आगे तो यहां पर बीजेपी के लिए बात कर रहे हैं उतर तो इस क्राइसिस के बारे में स्लूशन डोड़ना होगा तो यह क्राइसिस कैसे हो गया एन आर्सी के आपर क्या है नार्सी का मतलब है नैशनल रेजिस्टर फॉर सिटिजन्स तो भारे सरकार ने असाम में लगाया था जिसकी बखौदा इसके ओपर काफी पैसा खर्चा कालना था तो इस लिए यहां पर यह नार्सी बनाई गई और इसमें ऐसा रखा गया कि 1971 का यहां पर एक टाइम लग रखा गया 1971 में ही बंगलादेश बना था तो पहले वह इस्ट पाकिस्तान था तो 1971 के साफ से यहां पर बात की गई कि जो भी बंदा चाहे वह हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो अगर 1971 से पहले का असाम में रह रहा तो अपनी जो सिटिजेंशिप है वह उसको प्रूफ करें जो भी डाकुमेंट्स प्रयाप चाहिए कि आप 1971 के पहले से यहां पर रह रहे हैं अगर नहीं वह अपने आपको साबित कर पाता तो फिर यहां पर अलग से सेंटर मना दिये गए हैं तो वहीं पर रखा जाएगा तो आगे उनके साथ क्या किया जाएगा बेंगा जो बंगलादेश की सरकार है शेक सीना कि उन्होंने भी यहां पर क्वेशन मार किया था यह जो आपने लोग रखे हैं मतलब नर्सी में जो शॉट लिस्ट करती हैं ज पहले 40,00,00,00,00 जो पहला यहां पर ड्राफ्ट त्यार किया था उसका जो रिजल्ट आथा वह यहां पर 40,00,00,00,00 जिसमें जर्दातर मुस्लिम से लेकिन जब फाइनल ड्राफ्ट आया इसका तो उसमें इनकी अबादी गिंती जो थी यह 19,00,00,00 रहेगी कि मतलब इनीस बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिनके पास कोई प्रूफ था यह नहीं लेकिन अपनी अपरोच लगा कर उन्होंने परूफ वगधारा बना लिये तो जो मतलब यहां के थे नहीं अपने अप्रोच लगा अकर प्रूफ बना लिया और अपने आपको साबित कर दिया कि हम यह नहीं के थे 1971 से पहले से यहां पर रह रहे और कुछ जो लोग ऐसे थे जो यहीं के रहने वाले थे लेकिन वह अप्रोच नहीं लगा पाए इतना प्राणा डाकुमेंट नहीं पेश कर पाए और उनको यहां पर इसलिस्ट में डाल जेगे नर्सी में तो यहां पर सिच्वेश हैं और बात कर रहे हैं तो यहां पर इनकी फैन फालेंग बन की जो ऋनके आसपास तो यहां पर जो लोग चाहरे हैं न फरदर लोग यहीं चाहरे है कि यहां पर कम से कम करप्श रहर ही तो मतलब जो नफरत है उसका कल्चर यहां पर खतम हो तो जो प्लिटिकल वाइलस है उसका कल्चर भी यहां पर खतम हो लास्में यही बात कर रहे हैं कि गलत तरीके सब्सक्राइब अप्रोच लगा रहे हैं तो अभी देखो अभी लेक्शन हो गए जितने भी ब्लेम लगने थे सब कुछ खतम है और यहां पर गवर्नस देने की कोशिश की जाएगी जो जो भी यहां पर चुनकर आए तो चलिए अभी बात करते हैं रिटोरल नंबर त्री की यहां पर हम बात करने जा रहे एडीदी फॉर एवरी ऑपोजिशन तो अभी शुरुवात में बात कर रहे हैं कि ममताब एनर जी ने जोना एक हेंट दिया था यहां पर एक कंपेज लेक्शन कंपेज चल रहा तो उस से आब शरत पवार हो लेकिए नेशनलिस्ट कॉंटर्स पार्टी के लीडर अभी इनकी सरकार चल रही है महां राष्टर में तो जो शिव सेना के जो यहां पर सियंद्धार करें तो इनकी गडबंतन सरकार रहे हैं तो यहां पर इस गडबंतन का नाम दिया हुआ है बिहार की डिप्टी सीम रहा चुक्क है तो भी हाली में बिहार में एलेक्शन है दोज़ार वीस दिसंबर में यहार गई तो नीटिश्कुबार ने दुबारा सरकार पना लिए हलाकि इनकी पार्टी की यहां पर काफी सीड्स आई थी लेकिन फिर भी यह सब्ता में नहीं तो वो भी सीम रहें उत्तरप्रदेश के और आगे अर्विंद केजरी बाद जो की डेली के अभी मौजुदा सीमें तो यहां पर अगर इनके साथ जो हैं आगे मिलकर बात बन सकती तो यहां पर यहीं बात कर रहे हैं ऑथर कि जो सभी लीडर्स हैं इनोंने अपनी कि बड़े लेकिन यह सब बाते हैं अभी जो ना सर्फ और सरफ साइकोलोजीकल लेवल पर हो रही है मतलब की पार्टी बाजी में क्या होता है कि यहां पर हरानी की कोशिच की जाती है दूसरी पार्टी को देखो हम यहां पर कितने बड़े पिमाने पर हमारा गटबंतन हो कर देखो हमारे पास इतने इतने पार्टी तो यहीं बात कर रहे हैं कि अभी जो हना मौकळी जो हना तो मतलब कि दुबारा सत्ता में वह आगी है मंता बैदर जी अच्छी घासी यहां पर लेकर आई तो अभी वह इनिशेटिव ले सकती है तो यहां पर इन प्लिटिकल गृप्स को एक अठा कर सकती है जैसे यहां पर और जो सेंक्शन जैसे यहां पर प्रट्रेस्टिंग फार दो होजार चौबीस मज़ एलेक्शन होना तो उसमें कोशिश की जा सकती है कि ममताब इनरजी को प्रोजेक्ट किया जाए यहां पर यहां पर आगे बात कर रहे हैं कि अगर ऑपोजिशन के पास यहां पर कोई कॉमनली एसेप्टेबल चेहरा नहीं है कि अगर मतलब मोदी क को नैशनली काउंटर करना है तो यहां पर जो नहीं इसके बारे में और भी यहां पर सिचुएशन जो है और क्या कर सकते तो यहीं बात यहां पर कर रहे हैं तो मतलब कि एक कॉमन निरेटीव बन जाएगा और इस कॉमन निरेटीव में क्या कर सकती है मतलब कि यह जो हमारे जितने भी like-minded parties उनको एकठा करें और यहां पर दबाव बनाना शुरू कर दे बीजेपी की ओपर यह तो कर सकते हैं मतलब कि जब opposition ही मतलब बड़े प्यमाने पर एकठे हूँ और एक common narrative मतलब बनाए एक मतलब नहीं धारना रखें कि हमने यहां पर बीजेपी की सरकार को oppose करन तब ही जो सत्ता में government हो सही से रूल कर पाएगी अगर opposition भी सही नहीं होती है राज्यों में तो वहां पर मनमर्जी करती है फिर राज्य सरकार अपनी जिस भी पार्टी की सत्ता आती है तो फिर मतलब जरूरी नहीं है कि साभी चीज़ें जो नहीं वह सही हो तो बहुत सारी यहां पर मुद्धे ऐसे भी होते जिनको रोकती भी है कि सही नहीं है देश के लिए या किसी राज्य के लिए तो अच्छी opposition बहुत बढ़िया बात होती है यहां पर वही बात कर रहे हैं कि क्या दीदी जो है वह यहां पर फेस बन सकती है इस entire opposition की उनका चेहरा बन सकती है पूरे opposition की यहां पर बात कर रहे हैं कि unlikely especially किन के लिए यहां पर नहीं बन सकती जैसे खात तो पर पर हिंदी हाट लैंड है जैसे उत्तरबरदेश हो गया यह पूरा मद्यवर्देश हो गया ओके राजस्तान के यहां पर कुश हेरिया हो गये तो यह मतलब पूरा का पूरा ह करनाटका तो यह मतलब यहां पर भी मुश्किल है तो यहां पर बात कर रहे हैं कि लेकिन इनिशेटिव ले सकती हैं उनको एक थीम के बड़े थीम के साबसे एकठा जुरूर कर सकती हैं चाहे हम हिंदी हाट लैंड की भी बात करें चाहे सौथ इंडियन स्टेट्स में जो कठा जुरूर कर सकती हैं तो यहां पर बात करें कि लेक्षिन के चलते समय एक्षिन कमिशन ओफ इंडिया ने ममता मैंदर जी के ऊपर मैन लगा दिया 24 गंटों यहां पर वह इंसिदेंट हो था कुछ लोगों की हत्या होई तो यहां पर जो दूसरी बार्टी के लोग थे तो उनों को कुछ नहीं कहा गया तो यह ऐसा यहां पर यह funda जो ना उबर कर आ सकता है कि election commission का क्या role सही है तो इस मुद्धे के उपर सभी parties आएंगी क्योंकि सबको बता है कि election सही तरीके के से होने चाहिए वहां पर कोई गड़बरी नहीं होने चाहिए तो इलेक्शन कमिशन को भारतिय समधान के आर्टिकल 324 के तहद बनाए गया इसके पास काफी पावर्स है क्वाजी जुदिशल पावर्स इनके पास है कि जैसे एक जुदिशरी के पास पावर होती है सजा सज ही देते हैं जैसे 24 गंटे के लिए बैन लगा दिया तो इस तरीके से यहाँ पर ना मैनेज करके चलते हैं एलेक्शन को और आगे बात करने की कोवेड-19 की तो यह भी मतलब की काफी बड़े पैमाने पर बढ़ता जा रहा है तो यहां पर जो लोग है ना तो मतलब भूलने वाले नहीं है कि मतलब किस तरीके से नोने आपर बेट की शौटेज देखी है और यहां पर बेंगॉल एलेक्शन जीतने के लिए उनको यहां पर अपने जिन्दकी और मौत का सवाल बना लिया था और दूसरी और यहां पर जो रियर लाइफ थी ना और यहां पर डेट्स और यह लाइफ और डेट का यहां पर स्ट्रगल चलना था पुरे देश में मतलब कि यह सभी चीजों के शौटेज आ रही थी उसी यहां पर दौरान केसे बढ़ते ही लेकिन जो यहां पर सेंटर लीडरिशिप थी वह बेंगॉल में ही फोकस थी तो यह मतलब यह भी लोग तो इन्हों कि बाद कर रहे हैं कि मतलब पर कोशिश की है कि कैसि सिस कम हो लेकिन इतना बढ़िए तरीके से मतलि इंञें कर दो तो तो मतलब कि डेली वेसिस पे केसेहां काफी बढ़ते जा रहे तो लास्ट में रही बात करें कि जो ममता बेलजी की विक्टरी है तो एक तरीके से जो निराश्यावादी जो opposition होती है मतलब कि जो विरोधता होती है से अभी मम्ताव एदर जी की गई election campaign के दोरां तो मतलब उनको एक नया दिल देगी मतलब कि जहां जहां पर भी जिन भी यहां पर राज्या में यहां पर non-bjp की सरकार है ना तो उनको भी एक नया बल मिलेगा मतलब कि अगर उनका विरोध हो रहा है तो मतलब दुबारा लड़के वापस आ सकती है तो कोई भी आ सकता है मतलब कोई भी अगर अच्छे से अगर सई तरीके से आगे बढ़ता है तो आ सकता है तो यहां पर शीव सहना जो है जो कि महराश्टर में जिनकी सरकार है तो वह भी कि इतने जो प्रॉब्लम सके सामने आई तो उनको एक साइट पर करके आगे निकल कर वो जीत सकती है तो फिर हम क्यों नहीं कर सकते हैं अगर हम यहां पर करोना वैरिस की भी बात करें तो इसको भी हम फते कर सकते तो हमारे उपर रहे कि इस तरीके से हम फिजिकल डिस्टैं